हे गाइस अगेन सभी का वेलकम है सैटरडे स्पेशल सेशन में, जिसका आपको रहता है पूरा वीक वेट। सबसे ज़्यादा वेट इन्हीं Videos का होता है अपनी। अब क्यों होता है, जो लोग नए हैं उनको बता दें। इसमें अपने करेंगे sentence breaking technique को। एक सेंटेंस होगा आपके सामने, उसमें 15, 20, 25, 50 वर्ड्स होंगे। अपने हर वर्ड को, लेट से 50 वर्ड्स हैं, हर वर्ड को उसकी जगह बता देंगे, उसकी औकात बता देंगे, साथ में उसका सीक्वेंस भी बता देंगे कि, कि ये इससे पहले क्यों आया, ये इसके बाद में क्यों आया। फिर उनसे जुड़े हुए ग्रामर रूल्स भी डिस्कस कर लेंगे, क्यों वो ग्रामर रूल यहाँ पे लगाना जरूरी था। तो घर की खेती हो जाती है इंग्लिश आपकी, आप लैंग्वेज साइंटिस्ट बन जाते हैं। हिंदी, गुजराती, पंजाबी, बंगाली किसी भी मीडियम से आते हो, इंग्लिश आपका मजबूत सब्जेक्ट बन जाता है। शुरू करेंगे क्लास को। आज का आर्टिकल है न्यूयॉर्क टाइम्स से, अमेरिकन न्यूज़पेपर है। बहुत ही अच्छा आर्टिकल है माइग्रेंट लेबर क्राइसिस पे। आर्टिकल का नाम था द वायरस ट्रेन। आपने देखा होगा माइग्रेंट लेबर्स जो लॉकडाउन में अपने घर की तरफ चले थे, ट्रेन्स में, पहले पैदल फिर ट्रेन्स में, है ना, कैसे उन ट्रेन्स ने इंडिया की वन करोड़ वायरस केसेस की जर्नी में कंट्रीब्यूट किया, यही आर्टिकल बताएगा। सेंसिटिव मुद्दा है। शुरू करें क्लास को, एक, एक जरूर से लाइक देना और शेयर देना। अब संजीदा होकर के बैठ करके देखो, ध्यान से देखना, बहुत मजा भी आएगा और सीखोगे भी। ये आपके सामने है सेंटेंस। इस सेंटेंस को आपको पहले पढ़ना है सिंपल वे में, फिर मैं पढ़ाऊंगा एसबीटी से, है ना, sentence breaking technique से। तो पहले सिंपल तरीके से पढ़ते हैं। कह रहे prime minister, prime minister Narendra Modi's corona virus restrictions sent migrant workers fleeing. कह रहे जो पीएम है ना हमारे, जिनका नाम है मोदी साहब, कह रहे इनकी पॉजिटिव बना हुआ है, इनकी जो कोरोना वायरस की रेस्ट्रिक्शंस हैं, वो पाबंदियां जो कोरोना वायरस के कारण लगी हैं, वो पाबंदियां जो कि लॉकडाउन में लगाई गई हैं, कह रहे इन मोदी साहब की इन पाबंदियों ने, रेस्ट्रिक्शंस ने सेंड कर दिया, भगा दिया या भेज दिया माइग्रेंट वर्कर्स को, बाहर से आने वाले मजदूरों को। और कहां भेजा, कैसे भेजा, फ्लीइंग करते हुए। स्ट्रक्चर में समझाऊंगा, पहले इसका मीनिंग समझ लो। सेंट फ्लीइंग का मतलब है किसी को आप इस तरह से भगाओ कि वो अपनी जान बचा के भागे। समझो मेरी बात को। कोई आदमी जब फ्ली करता है ना, एक्चुअल में वो अपनी जान बचा के अपनी लाइफ को सेव करते हुए भागता है, ठीक है ना। तो कह रहे इन्होंने ऐसे ही भेजा माइग्रेंट वर्कर्स को कि वो अपनी जिंदगी छुड़ा करके भागे इन ट्रेन्स में, उनको लगा कि भूखे नहीं मर जाएं लॉकडाउन के अंदर। अब समझ गए होगे इस सेंटेंस को। अब आओ sentence breaking technique से इसको देखते हैं कैसे बना था, कौन सा वर्ड क्या काम कर रहा है। देखो यहाँ पे हर वर्ड को मैंने अलग कलर दे, कलर दे दिया है ना। आप यहाँ पे, अ, ब्लू कलर में देख रहे हो एडजेक्टिव्स को, ग्रीन कलर में देख रहे हो आप नाउन्स को, रेड कलर में आप देख रहे हो वर्ब्स को, कंजंक्शन को येलो कलर में, यहाँ आई नहीं है, एडवर्ब होगी पिंक कलर में। आपको तीन फॉर्मूलाज को फॉलो करना है sentence breaking technique के लिए। पहला फॉर्मूला है जितने सब्जेक्ट्स उतनी वर्ब्स। मान लो एक सब्जेक्ट तो एक वर्ब, पांच सब्जेक्ट तो पांच वर्ब्स। सब्जेक्ट और वर्ब के पेयर्स आपस में मैच खाने चाहिए नंबर्स में। दूसरा, सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट हमेशा नाउन, प्रोनाउन या जीरंड बनेगा, ठीक है ना।
सब्जेक्ट ढूंढोगे ना, जो भी सब्जेक्ट बनेगा वो बनेगा या तो नाउन या प्रोनाउन या जीरेंट। तीसरा, हर प्रेपोजिशन को, हर प्रेपोजिशन को जैसे ऑफ है, बाय है, एट है, ऑन है, अप है, डाउन है, कोई भी प्रेपोजिशन आपको मिले उसको एक ऑब्जेक्ट आपको देना ही देना है, जो कि नाउन, प्रोनाउन या जीरेंट में से एक होगा। समझ गए ना? तो ये तीन रूल्स आपको फॉलो करने हैं। Subject is equal to verbs, number of subjects is equal to number of words. हमेशा सब्जेक्ट या ऑब्जेक्ट बनेगा नाउन, प्रोनाउन या जीरेंट। हर प्रेपोजिशन को ऑब्जेक्ट देना है जो कि नाउन, प्रोनाउन या जीरेंट होगा। अब देख रहे हो आप मेरे सामने, ये सब्जेक्ट आपका मान लो कोरोना वायरस रिस्ट्रिक्शंस, ये एक नाउन है। आपको नाउन पहचानने की ट्रिक भी मैं बताता हूं, हर बार बताता हूं, फिर मैं यहां पे रिपीट कर रहा हूं। अगर किसी वर्ड के पहले मेरा या तेरा लगा पाओ, अगर किसी वर्ड से पहले मेरा या तेरा लगा पाओ तो 99% केसेस के अंदर ये फॉर्मूला सेट बैठेगा। अगर मेरा तेरा लगा दिया, सही बैठ गया तो नाउन है। अगर मेरा तेरा लगाया, सही ना बैठा तो एडजेक्टिव है। एग्जाम्पल दूंगा आपको, ब्यूटी और ब्यूटीफुल और ब्यूटीफुल। ब्यूटी के आगे लगा दो मेरा और ब्यूटीफुल के आगे भी लगा दो मेरा। मेरा ब्यूटी या मेरी ब्यूटी, जेंडर चेंज कर लेना, मेरी ब्यूटी मतलब मेरी सुंदरता, तो ब्यूटी सुंदरता एक नाउन है। मेरी ब्यूटी बन गया ना, मेरी ब्यूटी तो बिल्कुल ठीक वर्ड है, बिल्कुल ठीक फ्रेज है। लेकिन यहां लगाओ मेरा ब्यूटीफुल, भाई तेरा क्या ब्यूटीफुल, तेरा बॉयफ्रेंड, तेरी गर्लफ्रेंड, तेरी पड़ोसन है ना, तेरा स्टूडेंट, तेरी मम्मी, तेरे पापा, कौन तेरा ब्यूटीफुल? तो ब्यूटीफुल के आगे एक नाउन लगाना पड़ेगा। ये ब्यूटीफुल मेरा लग करके सेट नहीं बैठेगा, मेरा ब्यूटीफुल के आगे कुछ और लिखना पड़ेगा। This beautiful word is an adjective. तो सिंपल सा फॉर्मूला है, निन्यानवे परसेंट जगह फॉलो होगा, एक परसेंट जगह नहीं होगा, परेशान मत होना। बार बार लगाओगे ना, अपने आप निन्यानवे परसेंट जगह पे लगाओगे तो आपको खुद ही आने लग जाएगा, फॉर्मूला की जरूरत नहीं पड़ेगी। अब आ जाओ यहाँ पे फटाफट से, prime minister Narendra Modi corona virus restrictions, ध्यान देना, प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी इस पूरे के आगे लगा हुआ है अपोस्ट्रोफी एस, ठीक है ना। ये अब ये मोदी यूं मत बोलना सर मोदी के आगे लगा नरेंद्र के आगे तो नहीं लगा। अरे मोदी नरेंद्र के बिना आएगा क्या? क्या नरेंद्र मोदी प्राइम मिनिस्टर के बिना आएगा क्या आज की डेट में? नहीं आएगा ना। तो ये पूरा एक ही फ्रेज है, प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी, इसका अपोस्ट्रोफी एस लगा है ना। हमेशा पजेसिव नाउन एडजेक्टिव होते हैं, पजेसिव नाउन हमेशा एडजेक्टिव का काम करते हैं। तो ये बन गया पूरा का पूरा एडजेक्टिव। अब देखो आगे आओ, कोरोना वायरस, इसके आगे मेरा लगाओ, मेरा कोरोना वायरस। मान लो आपने बनाया हो कोरोना वायरस, आप बोल नहीं सकते मेरा कोरोना वायरस, मतलब कोरोना वायरस एक नाउन है। और रिस्ट्रिक्शन ये भी एक नाउन है, इसके आगे मेरा लगाओ, मेरी रिस्ट्रिक्शंस, मेरी पाबंदियां, बिल्कुल ठीक है। दो नाउन्स एक साथ आ रहे हैं, दो नाउन्स एक साथ आ रहे हैं। जब दो नाउन्स एक साथ आ रहे हो और उनका कोई एग्जिस्टेंस हो, they are called compound noun. जैसे स्पोर्ट्स, स्पोर्ट्स कार, जैसे लेमन, लेमन टी, जैसे गोल्ड, गोल्ड मेडल।
अब स्पोर्ट्स कार है, स्पोर्ट्स भी नाउन, कार भी नाउन, लेमन भी नाउन, टी भी नाउन, गोल्ड भी नाउन, मेटल भी नाउन, ये सबके सब नाउन एक साथ आ रहे हैं। लेकिन स्पोर्ट्स कार नाम की कार बाजार में आती है, लेमन टी नाम की टी भी आप जो है घर पे बना सकते हो, गोल्ड मेडल नाम का भी एक मेडल होता है। तो ये जो इनका अस्तित्व है ना, इस वजह से कहलाते हैं कंपाउंड नाउन्स। अब ठंडे दिमाग से यहां सोचो, ये पूरा तो एडजेक्टिव है। आपने सर ने बताया था कि सर सब्जेक्ट सिर्फ सिर्फ नाउन, प्रोनाउन या जीरंड बनते हैं। तो पहला जो नाउन आया है कंपाउंड नाउन, वो तो यही आया ना, तो यही हमारा सब्जेक्ट है, क्योंकि सब्जेक्ट के बिना कोई सेंटेंस सेंटेंस नहीं होता। तो पहला जो नाउन आपको मिल जाए किसी सेंटेंस में जो किसी प्रेपोजिशन से, किसी वर्ब से बंधा ना हो, that is called your subject. समझ गए ना? तो यहां पे ये बन गया आपका subject. Rule number one, subject जितने उतनी वर्ब्स। इस सब्जेक्ट को हाथों हाथ आप ढूंढ के दोगे एक वर्ब को, वर्ब पड़ी है आपके बाद सेंट, तो इस सब्जेक्ट की वर्ब बन गई आपकी सेंट नाम की we to. ठीक है, अब देखो सेंट के बाद लिखा हुआ है माइग्रेंट वर्कर्स। वर्कर्स एक नाउन है, कॉमन नाउन है, पीछे एस आ रहा है, जिसको प्लूरल बना सकें वही नाउन होता है। वर्कर्स एक प्लूरल नाउन है तो नाउन बन गया है ना। अच्छा, माइग्रेंट क्या है, इस वर्कर्स के बारे में बता रहा है। माइग्रेंट का मतलब है एक जगह से दूसरी जगह जाने वाला, घुमक्कड़। तो ये एक माइग्रेंट जो है एक एडजेक्टिव है और वर्कर एक नाउन है। तो किसको भेजा रेस्ट्रिक्शंस ने? व्हाट या हुम का रिप्लाई कर दे जो वर्ब से, जो वर्ब से व्हाट या हुम का रिप्लाई कर दे। सेंट वर्ब से हुम का रिप्लाई किया वर्कर ने, किसको भेजा? वर्कर को भेजा। तो वर्कर बन गया आपका इस वर्ब का ऑब्जेक्ट। माइग्रेंट इस ऑब्जेक्ट को एज एन एडजेक्टिव मॉडिफाई कर रहा है। लास्ट में लगा हुआ है फ्लीइंग, ये है एक एड वर्ब। अब मैं आपको एक कंस्ट्रक्शन बताता हूं इंग्लिश में, अजीब सी कंस्ट्रक्शन होती है, सेंट और कम वर्ड से होती है ना, सेंड और कम नाम की वर्ब से कंस्ट्रक्शन बनती है। जैसे मैं आपको लिखूं the punch sent the robber flying. थोड़ा सा और साफ साफ लिखता हूं, रुक जाओ, राइटिंग मेरी गंदी है यार, है ना, चला लेना काम। या फिर आपको ऐसा लिखूं मैं, she came home running, ठीक है ना। ये ऐसा लिखो, the teacher sent the student student packing. बहुत इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर है, ध्यान से देखना। The punch sent the robber flying, जो घूंसा मैंने मारा वो रॉबर जो है फ्लाइंग हो गया, मतलब जा गिरा हवा में, आसमान में उड़ता हुआ। इतना जोर से पंच मारा कि वो रॉबर जो था, जो डकैत था, वो जो है उछल करके फ्लाई करता हुआ पीछे जाके गिर गया। वो घर पे आई और कैसे आई? रन करते हुए, भागती हुए आई। जो टीचर है उसने स्टूडेंट को कैसे भेज दिया? पैक करते हुए। सेंड समवन पैकिंग का मतलब है किसी का बस्ता बोरिया उठाना और उसको फेंक देना बाहर, समझ गए ना। टीचर ने स्टूडेंट का बैग बस्ता उठाया और बाहर फेंक दिया, सेंट हिम पैकिंग। देखो ये तीनों वर्ड्स क्या बता रहे हैं, यहाँ पे पैकिंग, यहाँ पे रनिंग, ये फ्लाइंग, ये बता रहे हैं कैसे उसको भेजा गया या कैसे कोई इंसान आया।
पंच को पंच कैसे पंच ने कैसे सेंड किया? उसको उड़ा करके। वो कैसे घर आई? जो है रन करते हुए। यहाँ पे क्राइंग भी हो सकता था, वो घर रोते हुए आई, है ना? She she came home crying. और यहाँ पे टीचर ने जो स्टूडेंट को भेजा वो पैक करके भेजा उसका बोरिया बस्तर उठा के। तो इसको बोलते हैं लास्ट वाले वर्ड को सेंड या कम वर्ड के साथ में आने वाली एडवर्ब ऑफ मैनर। मैनर ही तो बता रही है, पंच ने ऐसे मैनर में, वो आई ऐसे मैनर में, और टीचर ने भेजा ऐसे मैनर में। तो ये कंस्ट्रक्शन है छोटी सी, आपको सेंड और कम वर्ब के साथ मिलेगी, जैसे यहाँ पे मिली है फ्लाइंग नाम की एडवर्ब। अब देखो ये कई लोगों को नहीं पता होगा आज, है ना, ये एडवर्ब कैसे बनी। आज आपने सीख लिया ना, वो हमेशा आपको याद रहेगा। सेंड वर्ब के साथ ऐसे एडवर्ब आती है जब किसी को किसी तरीके से कहीं पे भेजा जाता है। अगर ये लॉजिक लगा के आपको मजा आया ना इंग्लिश में मैथ्स वाला, तो मैं आपको बता दूं इस लॉजिक से एसएससी के एग्जाम में 50 में से 48 मार्क्स प्री में स्कोर कर सकते हो आप। बैंक्स के एग्जाम में 30 में से 26 मार्क्स 27 मार्क्स आप स्कोर कर सकते हो प्री के अंदर, मेंस में भी, है ना। इस लॉजिक को आपको अप्लाई करने के लिए चैनल पर रखी हुई इस प्लेलिस्ट को देखना है, जो कि एक complete English grammar for all competitive exams by Y T. देखो यहाँ रखिए, एसबीटी मेथड से ही पूरी ग्रामर मैंने करवाई है। ये फ्री ऑफ कॉस्ट प्लेलिस्ट है, सिर्फ इसलिए क्योंकि ये मेरी चॉइस है। मैंने इसके तीन हज़ार रुपये चार्ज नहीं करने। ये कंटेंट ऐसा ही है जो तीन हज़ार में शायद आपको ना मिले बाजार में, आप जाकर के चेक कर लेना, कहीं आपको मिले तो मुझे बताना। मेरी चॉइस थी कि मुझे पैसा इस प्लेलिस्ट से नहीं कमाना है, मैं चाहता हूं कि सबको फ्री में लाखों लोगों तक ये ग्रामर पहुंचे, है ना। इसी मेथड से अपने आप के ऊपर काम करें, बड़े भाई की तरह गिफ्ट की तरह समझें इसको, डेडिकेशन से दो वीक में पूरा कर लें, आपका इंग्लिश का गेम बदल जाएगा अपसाइड डाउन। इसी के नीचे प्रीमियम Videos हैं जिनके अंदर मैं इसको फॉलो करने के बाद कैसे बैंक्स और एसएससी का पेपर शुरू करना है, है ना, कैसे उसको अप्रोच करना है, ये सिखाता हूं। ये दोनों प्रीमियम प्लेलिस्ट हैं, ऊपर वाली बैंक की, नीचे वाली एसएससी की। नाम सिर्फ नाम की प्रीमियम है, प्रीमियम रखता हूं मैं तीस से साठ रुपए, है ना। अगर पूरा चाहिए तो साठ, आधा चाहिए तो तीस, ज़्यादा कंट्रीब्यूशन मैं रखता नहीं हूँ, सब लोग अफोर्ड कर पाए। तो आप इनके लिए मुझे ज्वाइन कर सकते हैं। सब टॉपिक्स को मैं ऐसे ही लॉजिक से करवाता हूँ। ज्वाइन करने के लिए ज्वाइन बटन पर प्रेस करना, इस वीडियो को प्ले करना, यहाँ बताया गया क्या क्या मिलेगा और कैसे ज्वाइन करना है। चलो बढ़ते हैं अगले सेंटेंस की तरफ। To get them home the government offered special trains, but the trains would spread the virus across the country. कह रहा उनको घर पहुंचाने के लिए, गेट देम होम, उनको पहुंचाने के लिए उनके घर में सरकार ने ऑफर कर दिया। क्या ऑफर किया? खास ट्रेन्स को। लेकिन बट जो ट्रेन्स थी वो स्प्रेड करती थी, वुड स्प्रेड, और किसको? इस वायरस को, और कहाँ? पूरे देश के अंदर। सरकार ने तो ट्रेन बनाई, उसमें भिजवाया इन, इन वर्कर्स को उनके घरों में, है ना। लेकिन ये ट्रेन्स जहाँ जहाँ रुकती थी, जो जो लोग इसमें बैठते उतरते थे, वहाँ वहाँ जाकर के वायरस जो है स्प्रेड हो जाता था। समझ गए सेंटेंस को? अब पढ़ेंगे इसको एसबीटी मेथड से। इसमें ग्रामर रूल भी है, वुड वर्ब के सारे यूज बताऊंगा मैं आपको, है ना, हेल्पिंग वर्ब के। देखो यहाँ पे वही नाउन्स ग्रीन में, वर्ब्स रेड में, एडवर्ब पिंक्स में, है ना। इसके अलावा कोई अगर आपको ब्लू में दिखे तो वो एडजेक्टिव है। तो टू गेट, आपको पता है टू प्लस में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, टू प्लस में वी वन. इसको क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं इंग्लिश में नकारा वर्ब। नकारा वर्ब। ये सब काम करती है लेकिन ये वर्ब का काम नहीं करती। अच्छा, और क्या काम करती है? ये नाउन बन जाती है, ये एडजेक्टिव बन जाती है, ये एडवर्ब बन जाती है, है ना। बस सिर्फ और सिर्फ ना जो है ना वर्ब बनने का काम ये नहीं करती। तो ये टू गेट जो है ना, ये भले लाल रंग में मैंने लिखा है लेकिन एक्चुअल में इन्फिनेटिव वर्ब है, ये मेन वर्ब नहीं है। अच्छा, इन्फिनेटिव जो होता है ना, इन्फिनेटिव वो वर्ब तो होता नहीं, अधूरी वर्ब होती है, लेकिन अपना ऑब्जेक्ट जरूर रख सकता है। जब उसको मौका मिले वो अपना ऑब्जेक्ट ले लेगा। तो गेट वर्ब का ऑब्जेक्ट है देम नाम का प्रोनाउन, ठीक है ना। किसको गेट करना था? देम को। होम एक एडवर्ब ऑफ प्लेस है, जो वेयर का रिप्लाई करे, जो वेयर का रिप्लाई करे वो कहलाती है एडवर्ब ऑफ प्लेस। तो गेट कहाँ करना था? उनके घरों में, है ना। पहुंचाना कहाँ था? उनके घरों में। तो ऐसे बना हुआ ये इन्फिनेटिव फ्रेज है ना। अब आगे देखो, अभी तक सब्जेक्ट नहीं मिला और वर्ब नहीं मिली। एक वर्ब मिली थी, ये नकारा निकली। एक प्रोनाउन मिला था, सब्जेक्ट बना नहीं सकते थे, इस वर्ब का ऑब्जेक्ट था। एक एडवर्ब मिली है जो कि सब्जेक्ट बन नहीं सकती। अब देखो, कॉमा द गवर्नमेंट, गवर्नमेंट क्या है? मेरी गवर्नमेंट। बनता है कि नाउन नहीं बनता? तो गवर्नमेंट बन गया आपका सब्जेक्ट। जैसे ही सब्जेक्ट मिले वर्ब की तलाश करनी है, तो वर्ब है इसके बाद ऑफर्ड। तो सब्जेक्ट है आपका एक्चुअल में गवर्नमेंट और वर्ब आपकी ऑफर्ड। अच्छा, ऑफर्ड क्या किया? What did the government offer, जो व्हाट या हुम का रिप्लाई करे वो वर्ब का होता है ऑब्जेक्ट। तो इन्होंने ऑफर किया ट्रेन्स को, तो वर्ब का ऑब्जेक्ट है ट्रेन्स। अच्छा, कैसी ट्रेन्स थी भाई ये? स्पेशल ट्रेन्स थी। स्पेशल एक एडजेक्टिव है, मेरा स्पेशल लिखोगे तो बनेगा नहीं कुछ, है ना। स्पेशल एक एडजेक्टिव है, तो स्पेशल इस ट्रेन्स नाम के नाउन को मॉडिफाई कर रहा है। इतनी स्टोरी क्लियर? सब्जेक्ट, उसकी वर्ब, स्पेशल ट्रेन्स इस वर्ब का ऑब्जेक्ट। अब देखो क्यों ऑफर किया था? टू गेट देम होम। ये पूरा का पूरा आप यहां से उठा के यहां भी रख सकते थे, है ना, बस हमने इसको शुरू में रखा है। अब आगे बढ़ो, बट नाम का कंजंक्शन आया, बट कंजंक्शन के बाद नया सब्जेक्ट आएगा। सब्जेक्ट आया ट्रेन्स नाम का सब्जेक्ट नंबर दो, ठीक है ना। कंजंक्शन के बाद नया सब्जेक्ट आएगा ना, पहला सब्जेक्ट था गवर्नमेंट, दूसरा सब्जेक्ट है ट्रेन्स। अब ट्रेन्स की वर्ब है वुड स्प्रेड, ठीक है ना। ये सब्जेक्ट नंबर वन की वर्ब, ये सब्जेक्ट नंबर दो की वर्ब। अच्छा, क्या स्प्रेड करेंगे भाई, क्या फैलाएंगे? वायरस को फैलाएंगे। वायरस हो गया इस वर्ब का ऑब्जेक्ट। अच्छा, कहां फैलाएंगे? अक्रॉस द कंट्री। अक्रॉस एक प्रेपोजिशन, कंट्री इस प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट। जैसे मेरा कंट्री लिखोगे तो मेरा एक नाउन बनता है। समझ गए? पूरा सेंटेंस आपके सामने है, पूरा ब्रेक करके मैंने आपको बता दिया है। ये है सब्जेक्ट नंबर वन, ये है इसकी वर्ब नंबर वन, ये है कंजंक्शन सब्जेक्ट नंबर दो, ये है इसकी वर्ब नंबर दो। सब्जेक्ट नंबर वर्ब का, सब्जेक्ट नंबर वर्ब नंबर वन का ऑब्जेक्ट है ट्रेन्स, वर्ब नंबर दो का ऑब्जेक्ट है वायरस, अक्रॉस प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट है कंट्री। टू गेट यहाँ पे इन्फिनेटिव है जिसका ऑब्जेक्ट है देम, और होम यहाँ पे एक एडवर्ब है। अब एक इंफॉर्मेशन ऐड करूंगा इसमें। इंफॉर्मेशन ये है, पहली चीज तो टू गेट जो इन्फिनेटिव है वो काम क्या कर रहा है, जो वर्ब से वाई का रिप्लाई करे और किसी चीज का मकसद बताए, है ना, एम बताए। जो वर्ब से वाई का रिप्लाई करे और वर्ब का एम बताए, that infinitive is called adverbial infinitive.
That infinitive is called adverbial infinitive. और भी कई रीजन होते हैं एडवर्बियल इन्फिनेटिव बनने के, एक रीजन बता रहा हूं मैं। जो वर्ब से वाई का रिप्लाई करे ना, वाई का, वो कहलाता है एडवर्बियल इन्फिनेटिव। गवर्नमेंट ने क्यों किया ऑफर? गवर्नमेंट ने स्पेशल ट्रेन ऑफर क्यों की? ताकि उनको घर पहुंचा पाए, टू गेट देम होम। तो ये वाई का रिप्लाई करने वाला इन्फिनेटिव है, that is called an adverbial infinitive. तो पहली चीज तो ये, ये इन्फिनेटिव का मैंने आपको पार्ट ऑफ स्पीच बता दिया। दूसरी चीज देखो, यहां पे अक्रॉस द कंट्री एक adverb of, adverb of place भी है, ठीक है ना। अक्रॉस प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट है कंट्री नाम का नाउन। वायरस को कहां फैलाया? पूरे देश में। तो ये जगह का बात, जगह की बात कर रहे हैं ना, वेयर की, तो ये एडवर्ब ऑफ प्लेस भी कहलाएगा। चलो आगे बढ़ते हैं अगले सेंटेंस की तरफ। हम्म, अब देखो ये वुड नाम की प्रेपोजिशन का मैं आपको मीनिंग बता देता हूं। वुड स्प्रेड का मतलब है फैलाती थी। वुड के तीन मीनिंग होते हैं, ध्यान से देखना, तीन चार मीनिंग मैंने आपको ग्रामर सीरीज में करवाए भी हुए हैं। पहला देखो, I would study twelve thirteen hours a day when I was a student. यहां पे वुड बता रहा है एक पास्ट हैबिट को। यहां पे आप लिख रहे हो I would study, would plus में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। मैं बारह तेरह घंटे पढ़ा करता था, मेरी पास की आदत थी जब मैं एक स्टूडेंट था। जब मैं कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स की प्रिपरेशन कर रहा था, मैं कैट मैट जैट की कर रहा था, तो मैंने एक डेढ़ साल प्रिपरेशन की है बारह से तेरह घंटे रोज पढ़ के, है ना। तो ये एक मेरी पास्ट हैबिट को बताता है, अ, पास्ट में एक काम को जो मैं करता था। दूसरा वुड का मीनिंग देखो, I promised him that I will या वुड कम। मैंने उसको प्रॉमिस किया कि मैं आऊंगा, लेकिन ये सेंटेंस एक्चुअल में पास्ट में है, समझ रहे हो ना। मैंने उसको प्रॉमिस किया कि मैं आऊंगा। अगर मैं बोलूं ना इतना ही आई विल कम तो वो ठीक है, अगर मैं इतना बोलना चाहूं आई विल कम तो ठीक है, लेकिन ये पास्ट टेंस के क्लोज के साथ जुड़ गया ना दैट लग के, तो विल को मैं बदल दूंगा वुड में। तो दूसरा वुड का मीनिंग क्या होता है, विल का पास्ट फॉर्म। अगर इतना लिखना होता तो आई विल कम ठीक है, लेकिन इसके पहले ये लगने के कारण पास्ट टेंस के अंदर इसको बदलना पड़ेगा, क्योंकि ये टेंस पास्ट में है, तो यहां पे मुझे विल का वुड करना पड़ेगा। तो विल होता है, वुड होता है विल का पास्ट फॉर्म, रूल नंबर दो। तीसरा देखो, she would attend the party today, ये बता रहा है वीक इंटेंशन को, उसकी पार्टी में अटेंड करने की इंटेंशन वीक है, आज वो पार्टी अटेंड कर सकती है, फ्यूचर में ये काम होगा, अभी होना बाकी है। चौथा देखो, आई विश, ये आई विश के बाद लगेगा हमेशा, I wish that you would not talk so much. मैं ये मानता हूं या मैं बोलूं काश तुम इतना ना बोलते। आई विश के बाद में जब भी वुड आएगा ना तो एक स्ट्रॉन्ग डिजायर दिखाता है। I wish I had money, मेरे काश मेरे पास पैसे होते। I wish that you would not talk so much, मेरे हिसाब से, या काश तुम इतना ना बोलते होते, है ना। तो एक आप इसमें अपनी डिजायर दिखाते हो और बहुत ही स्ट्रॉन्ग डिजायर दिखाते हो। तो वुड के ये चार मीनिंग होते हैं, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा। इनको मैंने ग्रामर सीरीज में करवाया हुआ है, आपके सामने फिर से रख रहा हूं ताकि रिवाइज कर सको। ग्रामर सीरीज देखोगे ये सब चीजें आपकी अच्छे से क्लियर हो जाएंगी। अगले सेंटेंस की तरफ बढ़ने वाले हैं।
हाँ पहले सिंपल तरीके से पढ़ते हैं। The crowds surged through the gates, fought their way up the stairs of the 160 year old station, poured across the platforms and engulfed the trains. कह रहे जो क्राउड्स थे, जो जम, जो जमावड़े थे, है ना, इधर से एक क्राउड आ रहा है, इधर से एक क्राउड आ रहा है, इधर से आ रहा है, इधर से आ रहा है, तो ये जो जमावड़े थे ना, ये सर्ज थ्रू करके गेट से, सर्ज का मतलब होता है लहर, लहर बन के निकले गेटों के पार, ये इकट्ठे जमावड़े में आए क्राउड बन के और गेटों में से, गेट्स में से रेलवे स्टेशन के अंदर घुस गए, है ना, सर्ज थ्रू द गेट करके लहर बन के गेटों में से घुस गए। और इन्होंने फाइट किया, फोर्ट वी टू है यहाँ पे, फाइट की, फाइट किया अपने वे को, अपने रास्ते को, कहाँ पे, स्टेयर्स तक, है ना, सीढ़ियों तक, और किसका, 160 ईयर पुराने स्टेशन की। तो लड़ते झगड़ते एक दूसरे से आगे निकलते सीढ़ियों तक पहुंचे इस स्टेशन की। और फिर क्या हुआ, ये पोर अक्रॉस हो गए, ये फैल गए। पोर अक्रॉस का मतलब होता है जैसे पानी को आप, पानी को आप फैला देते हो ना जमीन पे, है ना, तो वो पोर करते हैं। पोर का मतलब होता है बहाना, बहा देना, किसी चीज को बहा देना, है ना, बहा देना। तो ये बह गए पूरे प्लेटफॉर्म्स में, एकदम फैल गए सब तरफ, और लास्ट में निकल गए ट्रेन्स को। ट्रेन आई और पूरी की पूरी ट्रेन में आप जहां देखो माइग्रेंट वर्कर यहां भी लटका है, वहां भी बैठा है, ऊपर भी चढ़ा है, समझ गए ना। तो ऐसा किया इन क्राउड्स ने, लहर बन के आए गेटों में से, आगे निकलने के फाइट की इन्होंने ताकि स्टेशन की सीढ़ियों तक पहुंच चुके हैं इस 160 साल पुराने स्टेशन की। एकदम बह करके स्टेशन में हर प्लेटफॉर्म पे चले गए, एक नंबर से 12 नंबर प्लेटफॉर्म तक यही दिख रहे थे। और लास्ट में ट्रेन्स को एनगल्फ कर गए, निकल गए, उनको पूरा खा गए, ट्रेन्स में बैठ गए, ट्रेन्स को पूरा ढक दिया। समझ गए ना। चलो आ जाओ इसको एसपीडी से पढ़ते हैं। अगेन नॉमेनक्लेचर आपके सामने है, मैंने आपको नाउन्स, प्रोनाउंस, वर्ब सबके सब अलग अलग कलर में दे दिए हैं। देखो क्राउड्स, मेरा क्राउड, मेरी भीड़ है ना, ये भीड़ मेरी है, मैं बोल सकता हूँ ना, ये भीड़ जो है मैं लाया हूँ मेरे लोगों की है, मेरी भीड़ है ये। तो मेरा क्राउड, यहाँ पे क्राउड बता रहे हैं एक नाउन को। पहला नाउन मिले जिससे पहले कोई वर्ब ना हो, कोई प्रेपोजिशन ना हो, वो क्या कहलाता है, हमारा सब्जेक्ट कहलाता है। तो सब्जेक्ट नंबर वन इज क्राउड्स। अब सब्जेक्ट मिल गया, आगे की प्रॉब्लम सोल्व करो, वर्ब ढूंढो, वर्ब आ रही है इसके बिल्कुल बाद में। सब्जेक्ट नंबर वर्ब की, सब्जेक्ट नंबर वन की वर्ब नंबर वन सर्च, एक्चुअल में वी टू है लेकिन सब्जेक्ट वन की वर्ब नंबर वन है, ठीक है। आगे बढ़ो, थ्रू द गेट्स, थ्रू एक प्रेपोजिशन है, प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट है गेट्स नाम का नाउन, ठीक है ना। मेरा गेट, मेरा दरवाजा, मेरे घर का दरवाजा तो मेरा दरवाजा है ना, तो मेरा लगाओगे नाउन बन जाएगा, थ्रू नाम के प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट बन जाएगा। अब देखो इन क्राउड्स ने पहला काम किया, सब्जेक्ट ने सर्च किया, अब इसी सब्जेक्ट ने कॉमा लगा के फाइट भी किया। इन्हीं क्राउड्स ने फाइट करना शुरू कर दिया। देखो ये वर्ब नंबर वन थी, ये वर्ब नंबर टू है। और कहां किया फाइट, उनके वे को, उनके रास्ते को। Fight their way up the stairs. देखो up the stairs adverb of place, ये बता रहा है कहां पे फाइट किया, स्टेयर्स के ऊपर की तरफ है ना, सीढ़ियों के अंदर ऊपर जाने की होड़ में। और किस चीज को फाइट किया, उनके रास्ते को। ये वे नाम का नाउन इस फाइट वर्ब का ऑब्जेक्ट है। देयर एक जो है एडजेक्टिव है, पजेसिव एडजेक्टिव, इस वे को मॉडिफाई कर रहा है। ऑफ प्रेपोजिशन है, इसका ऑब्जेक्ट है ये वाला स्टेशन, और स्टेशन कितना पुराना है, 160 साल पुराना। तो ये पूरा का पूरा एक हाइफनेटेड एडजेक्टिव है, 160 ईयर ओल्ड। ये एडजेक्टिव इस स्टेशन को मॉडिफाई कर रहा है। देखो क्राउड ने, इस क्राउड सब्जेक्ट ने वर्ब ली पहली सर्च्ड, दूसरी वर्ब ली फॉट, तीसरी वर्ब ली पॉट और चौथी वर्ब ली एनगल्फ्ड। समझ रहे हो ना? तो ये चार वर्ब्स हैं अपने पास। तीसरी वर्ब के बाद प्रेपोजिशन आई हुई अक्रॉस, इसका, इसका ऑब्जेक्ट है प्लेटफॉर्म्स, और एंड कंजंक्शन के बाद जो चौथी वर्ब आई है इसका जो है एनगल्फ का जो ऑब्जेक्ट है ट्रेन्स। समझ गए? एक बार ब्लूप्रिंट बना रहा हूं पूरा आपके सामने। Subject verb number 1, verb number 2, verb number 3 और वर्ब नंबर 4। ये वर्ब नंबर 4 का ऑब्जेक्ट, अक्रॉस प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट प्लेटफॉर्म्स, और प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट स्टेशन, इसने मॉडिफाई कर दिया स्टेशन को। अच्छा, फोर्ट वर्ब का ऑब्जेक्ट है वे, देयर एक एडजेक्टिव है, फोर्ट को मॉडिफाई कर रहा है। अप द स्टेयर्स एक एडवर्ब है, कहाँ फोर्ट किया, कहाँ फाइट किया, स्टेयर्स के अंदर। थ्रू प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट है गेट्स। बन गया सारा सिस्टम सारा का सारा, है ना। ऐसे बनती है इंग्लिश, ऐसे बनते हैं सेंटेंसेस। बढ़ते हैं, एक लास्ट सेंटेंस करेंगे, फिर मैं आपको आज का, अ, एक ग्रामर रूल बताऊंगा और उसके बाद आपको एक क्विज दूंगा, है ना। फिर आपको एक सेंटेंस को ब्रेक करना है। तो ये लास्ट सेंटेंस है आपका, इंडिया, लंबा सेंटेंस है, ध्यान से देखना। India has now reported more corona virus cases than any country besides the United States, and it has become clear that the special trains operated by the government to ease suffering and to counteract a disastrous lack of lockdown planning instead played a significant role in spreading the coronavirus into almost every corner of the country. लंबा सेंटेंस, सिंपल है। कह रहे इंडिया अब रिपोर्ट कर चुका है, has now reported, present perfect tense. भाई क्या रिपोर्ट किया? और कोरोना वायरस के केसेस को। अच्छा, किसके मुकाबले? किसी भी दूसरी कंट्री के मुकाबले, और किसके बजाय? बिसाइड्स द यूनाइटेड स्टेट्स, सिवा यूनाइटेड स्टेट्स के। तो यूनाइटेड स्टेट्स के बाद सबसे ज्यादा केस इंडिया ने रिपोर्ट किए हैं दूसरी किसी कंट्री के मुकाबले। और कह रहे इट हैज बिकम क्लियर, ये बात साफ हो चुकी है। अच्छा, कौन सी बात? दैट वो ये की कि जो खास ट्रेन थी ना, जिनको ऑपरेट किया गया था सरकार के द्वारा, जिनको चलाया गया था सरकार के द्वारा, और ताकि वो ईज कर पाए, आसान बना पाए लोगों की सफरिंग को, लोगों की परेशानियों को। और यही वो ट्रेन जिनको ऑपरेट किया गया था कि वो काउंटर एक्ट कर पाए, जवाबी हमला कर पाए उस disastrous lack of lockdown planning का। जो लॉकडाउन की जो प्लानिंग थी डिजास्टर तौर पे लैकिंग थी, है ना। लॉकडाउन लगाया गया पर बिल्कुल लैक ऑफ प्लानिंग के साथ, और कैसी लैक ऑफ? डिजास्टर्स, डिजास्टर भरी। कह रहे इस ये जो ट्रेन थी ना, इन्होंने बजाय इसके प्ले किया, इन ट्रेन्स ने प्ले किया एक बहुत ही बड़े रोल को स्प्रेड करने में कोरोना वायरस को, और कहाँ पे? हर कॉर्नर में, हर किनारे पे इस देश के।
समझ गए? रिपीट करने की जरूरत तो नहीं, एक बार 10 सेकंड में कर देता हूं, फिर एसबीटी से इसको देखेंगे। इंडिया रिपोर्ट कर चुका है मेरे भाई कोरोना वायरस केसेस को मुकाबले किसी भी देश के सिवा यूनाइटेड स्टेट्स के। और ये चीज़ अब हो चुकी है साफ कि ये जो खास ट्रेन्स हैं जिनको ऑपरेट किया गया था सरकार के द्वारा ताकि वो आसान बनाएं सफरिंग को और ताकि जवाबी हमला करें उस डिजास्टर्स प्लानिंग की कमी का जो लॉकडाउन की थी। ये जो ट्रेन्स हैं इन्होंने इसके बजाय प्ले किया एक बहुत ही बड़ी भूमिका को स्प्रेड करने में वायरस को ऑलमोस्ट हर हिस्से में, किनारे पे, कॉर्नर में हमारी कंट्री के। अब आ जाओ इसको एसबीटी से देखते हैं। ये अपने आप में एक चैलेंज है, इतना बड़ा सेंटेंस, इसको ब्रेक करना नहीं, आपको समझाना मेरे लिए चैलेंज है ना, थोड़ा लंबा है पर ध्यान से फोकस से देखना आएगा समझ में। आ जाओ, अ, हम्म, पेन ले लें। इंडिया क्या है? प्रॉपर नाउन। नाउन की क्लास में चैप्टर वन क्या सिखाया मैंने? नाउन जो कि जगह की जगह की बात करें प्रॉपर नाउन कहलाता है, है ना। जगह हो, इमारत हो, कोई आदमी हो, इंसान हो। तो इंडिया आपका नाउन है, पहला नाउन है जो जिससे पहले वर्ब नहीं आ रही, प्रेपोजिशन नहीं आ रही, बाय डिफॉल्ट इंडिया आपका सब्जेक्ट है। इसके आगे मेरा लगाओगे तो मेरा इंडिया वैसे भी नाउन बनेगा, है ना। चलो, तो इंडिया आपका subject, has now reported. Subject को वर्ब चाहिए कि नहीं चाहिए? तो इंडिया को आपने वर्ब दे दी। इंडिया सिंगुलर था इसलिए वर्ब भी हैज है, वर्ब और सब्जेक्ट भी आपस में मैच कर गए। नाउ क्या है यहाँ पे? Adverb of time, adverb of time. India ने कब रिपोर्ट किया? अब रिपोर्ट किया मेरे भाई, टाइम बता रही है ना, तो एडवर्ब ऑफ टाइम। तो India subject has now reported इसकी वर्ब। अच्छा, क्या रिपोर्ट किया भाई इंडिया ने? वर्ड का रिप्लाई कौन दे रहा है? कोरोना वायरस केसेस नाम का ये कंपाउंड नाउन। कोरोना वायरस एक नाउन, केस भी एक नाउन, दो नाउन साथ में मिले हुए हैं। और कोरोना वायरस केस नाम की एक चीज बाजार में होती भी है, है ना। ये कोरोना वायरस केस है, है ना, ऐसा केस है जिसको कोरोना वायरस है। तो रिपोर्ट वर्ब का ऑब्जेक्ट है कोरोना वायरस नाम का नाउन, कोरोना वायरस केस का नाम। ये मोर क्या बता रहा है? और ज्यादा। ये मोर एक एडजेक्टिव है, इस वर्ब के ऑब्जेक्ट को मॉडिफाई कर रहा है। देन कंजंक्शन है, ये दो चीजों में कंपैरिजन करती है। तो इंडिया ने जो रिपोर्ट किया है ना, इसका कंपैरिजन कर रहा है किसी भी दूसरी कंट्री से। देन नाम की कंजंक्शन का काम होता है दो चीजों में कंपैरिजन करना, तुलना करना, है ना। इसके बाद नया क्लोज शुरू नहीं होगा, बल्कि एक नया नाउन रखा होगा जिससे आपको कंपैरिजन करना है। तो इंडिया का कंपैरेटिव नाउन है यहाँ पे कंपैरिजन वाला एनी कंट्री। एनी यहाँ पे एक एडजेक्टिव है जिसको मैंने गलती से लाल कलर दे दिया है, इसको आप ब्लू कलर मान लें, है ना, इसको लाल नहीं ब्लू समझे। चलो आगे बढ़ो। बिसाइड्स एक प्रेपोजिशन होती है, इसका मतलब होता है साथ ही साथ या सिवा, साथ ही साथ समझो इसको, है ना। बिसाइड्स मतलब साथ ही साथ। तो यहाँ पे साथ ही साथ यूनाइटेड स्टेट्स के इंडिया ने भी ऐसा किया। बिसाइड्स वर्ब का ऑब्जेक्ट है यूनाइटेड स्टेट्स नाम का नाउन। आगे बढ़ते हैं। एंड कंजंक्शन के बाद इट नाम का प्रोनाउन रखा है, मतलब ये दूसरा सब्जेक्ट है। तो पहला सब्जेक्ट था इंडिया, दूसरा सब्जेक्ट है इट। इट की वर्ब है has become, present perfect tense, again it singular है तो हैज लगाया गया। अच्छा क्या बन गया भाई? क्लियर।
बिकम एक लिंक वर्ब होती है। बी फैमिली की verbs become remain stay keep सभी की सभी वर्ब्स ऐसी वर्ब्स हैं जो अपने बाद में एडजेक्टिव ले सकती हैं एज सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट ये आपको थोड़ा बहुत सीखना पड़ेगा ग्रामर सीरीज़ के अंदर जाके, है ना? तो बिकम के बाद इसलिए यहाँ पे नाउन नहीं आया, बल्कि एक एडजेक्टिव आया है क्लियर नाम का। क्लियर एक एडजेक्टिव है, इसके आगे मेरा रखोगे तो मेरा क्लियर भाई तुम्हारा क्लियर क्या? तुम्हारा एग्ज़ाम क्लियर क्या चीज़ क्लियर है ना? तो अलग से बनेगा नहीं है तो मेरा एक एडजेक्टिव रखोगे, ये मेरा रखोगे तो पता लगेगा ये एक एडजेक्टिव है। अब देखो दैट नाम की कंजंक्शन आई, इसके बाद सब्जेक्ट नंबर तीन। सब्जेक्ट नंबर तीन आया ट्रेन्स नाम का नाउन स्पेशल एक एडजेक्टिव है ट्रेन्स को मॉडिफाई कर रहा है सब्जेक्ट नंबर तीन। अब देखो ऑपरेटेड इस ट्रेन्स नाम के नाउन की वर्ब हो सकती थी, लेकिन ऑपरेटेड के बाद पहली पहला तो आपको मिला हिंट के बाय रखा हुआ है। ये ऑपरेटेड एक एडजेक्टिव है ऑपरेटेड बाय द गवर्नमेंट का मतलब है वो ट्रेन्स जिनको गवर्नमेंट ने ऑपरेट किया है। दूसरी हिंट आपको आगे मिलेगी, अभी देखते जाओ। मैं अभी ऑपरेटेड को हाल के लिए मान लेता हूँ, अलग से रख के, है ना? इसको अलग से रख दो। आप बोल सकते हो सर ट्रेन्स की वर्ब ऑपरेटेड भी हो सकती है, मैं भी मान लेता हूँ। आगे बढ़ते हैं, फिर देखेंगे इसकी वर्ब ऑपरेटेड क्यों नहीं है। आगे देखो टू इज़ टू प्लस में वर्ब की फ़र्स्ट फॉर्म एक इन्फिनेटिव है। अगर ये इन्फिनेटिव है तो ये हमारी मेन वर्ब नहीं है। इज़ नाउन का इज़ इन्फिनेटिव का ऑब्जेक्ट है सफरिंग नाम का नाउन मेरी सफरिंग सफरिंग का मतलब होता है परेशानी, है ना, दुख। तो यहाँ पे ये सफरिंग इसका बन जाएगा ऑब्जेक्ट किसका? इन्फिनेटिव का। अब देखो, ये हाइफन लगाया गया ना, और ये हाइफन लगाया गया, इसके बीच में लिखा हुआ है एंड टू काउंटर एक्ट। इस हाइफन हाइफन को भी भूल जाओ, मैं बाद में बता दूँगा क्यों लगाया गया। अभी यूँ समझो ये ऐसे ही चल रहा है स्मूथली सेंटेंस, है ना, बाद में बताऊँगा मैं क्यों लगाया गया। To ease suffering and to counteract a disastrous lack, समझ रहे हो मेरी बात को? तो दो इन्फिनेटिव आपस में जुड़े हुए हैं इस एंड से। काउंटरएक्ट भी एक इन्फिनेटिव है, इस स्पेशल ट्रेन नाम के सब्जेक्ट की वर्ब नहीं है। काउंटरएक्ट किसको करना है? लैक को करना है, कमी को करना है। और कमी कैसी है? Full of disaster, disastrous. Disastrous एक एडजेक्टिव, लैक इस काउंटरएक्ट का ऑब्जेक्ट। आगे देखो, ऑफ प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट है, ऑफ प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट है लॉकडाउन प्लानिंग। लैक ऑफ हमेशा साथ में आता है, आपको पता है, लैक ऑफ कभी भी अकेला नहीं आएगा। तो आप लैक ऑफ में ऑफ प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट रखा है आपने लॉकडाउन प्लानिंग नाम का कंपाउंड नाउन। इंस्टेड एक एडवर्ब होती है, एडवर्ब ऑफ सेंटेंस बोलते हैं इसको, पूरे सेंटेंस को मॉडिफाई करती है। इसका मतलब होता है बजाए, बजाए, है ना। अब आ जाओ, ये प्लेड किसकी वर्ब है, ध्यान से समझना जो कॉन्सेप्ट मैं आपको बता रहा हूं। मैंने बताया कि ट्रेन्स की वर्ब ऑपरेटेड हो सकती है, काउंटरेक्ट नहीं हो सकती क्योंकि इसके आगे टू लगा है, और ईज नहीं हो सकती क्योंकि इसके आगे भी टू लगा है। तो ऑपरेटेड और प्लेड दो ही चीजें हैं जो इस ट्रेन नाम की वर्ब सब्जेक्ट की वर्ब बन सकती हैं। अगर तुमने ऑपरेटेड को इसकी वर्ब बना दिया, अगर तुमने ऑपरेटेड को इसकी वर्ब बना दिया तो ये प्लेड किसकी वर्ब बनेगी?
किसकी बनाओगे? लैक की बनाओगे? लैक की बनाओगे? ये तो लैक तो इसका ऑब्जेक्ट है इन्फिनेटिव का। अच्छा लॉकडाउन प्लानिंग की बनाओगे? ये तो इसका ऑब्जेक्ट है ऑफ़ का। अच्छा सफरिंग की बनाओगे? ये तो ये इसका ऑब्जेक्ट है। अच्छा इस गवर्नमेंट की बनाओगे? ये तो बाय का ऑब्जेक्ट है। तो ये प्लेट जो है ना, ये किसी की वर्ब नहीं बनेगी। अगर तुमने ऑपरेट को ट्रेन की वर्ब बना दिया। तो इससे मुझे पता लगा कि ये ऑपरेट वर्ब नहीं है, ये अचानक से आई हुई वी थ्री है, जो कि कहलाती है इंग्लिश में एडजेक्टिव पास्ट पार्टिसिपल। समझे मेरी बात को? तो ट्रेन की वर्ब है एक्चुअल में प्लेट। अब देखो उसकी दूसरी निशानी, इसके बाद अक्सर आप बाय नाम का प्रेपोजिशन देखोगे, क्योंकि ये पैसिव के अंदर लिखी होती है, ऑपरेट की गई सरकार के द्वारा, तो बाय द्वारा को बताता है। अक्सर इसके we three के बाद में, अचानक से आई we three के बाद में अक्सर आप बाय नाम की प्रेपोजिशन को देखोगे, तो इसलिए ये we three एक एडजेक्टिव है, ना कि वर्ब है। आगे बढ़ते हैं। प्ले किया इस ट्रेन ने, इस वर्ब का ऑब्जेक्ट है प्ले का सिग्निफिकेंट रोल। रोल एक नाउन है, सिग्निफिकेंट एक एडजेक्टिव है, इस रोल को मॉडिफाई कर रहा है। इन प्रेपोजिशन स्प्रेडिंग नाम की वर्ब की आईएनजी फॉर्म जीरंड कहलाती है, इस इन प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट है। अच्छा, स्प्रेड किसको करना है? देखो ये वर्ब की आईएनजी फॉर्म है, नाउन की तरह काम करती है, कहलाती है जीरंट, लेकिन हमेशा अपना ऑब्जेक्ट लेने में कभी भी परहेज नहीं करती। इस स्प्रेडिंग नाम की वर्ब के आईएनजी फॉर्म ने जो नाउन की भूमिका अदा कर रही थी, इसने एक दूसरे नाउन को भी अपना ऑब्जेक्ट बना के रखा है, स्प्रेडिंग द कोरोना वायरस। अब देखो इन टू, इन टू प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट है कॉर्नर। कॉर्नर कौन सा? हर एक कॉर्नर, एवरी एक एडजेक्टिव इसको मॉडिफाई कर रहा है और ऑलमोस्ट इस एवरी को मॉडिफाई कर रहा है। एडजेक्टिव को मॉडिफाई करने वाली कहलाती है एडवर्ब, ऑलमोस्ट एक एडवर्ब ऑफ डिग्री, और प्रेपोजिशन इसका ऑब्जेक्ट है कंट्री। लंबा सेंटेंस है, मुझे पहले ही लग रहा था इसको समझाने में मुझे थोड़ी सी दिक्कत होने वाली है, लेकिन अभी मैं इसको रिपीट कर देता हूं, जिसको लगा हो ना थोड़ी सी दिक्कत उसकी भी दूर हो जाएगी। ध्यान से देखो, सारी चीजें रिपीट कर रहा हूं। India subject has now reported इसकी verb, subject number one, verb number one. Now एक एडवर्ब है, आप जानते हैं एडवर्ब ऑफ टाइम है ना। इसके बाद देखो रिपोर्ट किसको किया? कोरोना वायरस केसेस को। रिपोर्ट वर्ब का ऑब्जेक्ट है कोरोना वायरस केसेस। मोर इस केसेस को मॉडिफाई कर रहा है, एक एडजेक्टिव है। देन एक कंपैरेटिव कंजंक्शन है जिसके बाद में दूसरा नाउन आया कंट्री। एक एनी नाम का एडजेक्टिव इस कंट्री नाम के नाउन को मॉडिफाई कर रहा है। समझ गए ना? ये देन है, ईदर है, और है, नीदर है, नोर है, ये सब की सब चीजें दो नाउन्स को आपस में जोड़ने का काम भी करती हैं। अब आगे बढ़ो, बिसाइड्स प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट है यूनाइटेड स्टेट्स नाम का ये वाला प्रॉपर नाउन। तो सब्जेक्ट नंबर वन को वर्ब नंबर वन आपने दे दी। अब देखो एंड कंजंक्शन आई, इसके बाद अगर प्रोनाउन लिखा हो तो मतलब ये सब्जेक्ट नंबर दो होगा, नाउन प्रोनाउन लिखा हो तो ये हो गया आपका एस टू सब्जेक्ट नंबर दो, इसकी वर्ब है हैज बिकम वी टू, ठीक है ना। क्लियर। एक एडजेक्टिव है सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट, क्योंकि इस लिंक वर्ब के बाद में सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट आ सकता है। फिर देखो दैट नाम की कंजंक्शन है, इसके बाद ट्रेन्स नाम का सब्जेक्ट नंबर तीन।
इसके बाद में ये एडजेक्टिव है, इसकी पूरी कहानी मैंने आपको बताई क्यों ये वर्ब नहीं है, ये ऑपरेटेड एक वर्ब की थर्ड फॉर्म है, समझ रहे हो ना, एडजेक्टिव का काम कर रहा है operated by the government, by preposition का ऑब्जेक्ट है गवर्नमेंट। ट्रेन्स की वर्ब अभी ढूंढना बाकी है। अब देखो ईज नाम की वर्ब दिखी लेकिन ये इन्फिनेटिव था, ये वर्ब नहीं बन पाया। काउंटरेक्ट दिखा, ये भी एक वर्ब थी लेकिन ये इन्फिनेटिव था, ये वर्ब नहीं बन पाया। दोनों एंड से जुड़े हुए हैं और दोनों ने अपना अपना एक ऑब्जेक्ट लिया हुआ है। ईज ने सफरिंग को और काउंटरेक्ट ने लैक को। डिजास्टर्स इस लैक को मॉडिफाई कर रहा है। ऑफ प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट है लॉकडाउन प्लानिंग, एक कंपाउंड नाउन है। इंस्टेड एक एडवर्ब है, एडवर्ब ऑफ सेंटेंस है ना। अब देखो सब्जेक्ट तीन की वर्ब यहां पड़ी है प्लेट, समझ गए ना, सब्जेक्ट नंबर तीन की वर्ब नंबर तीन। प्ले किसको किया, बहुत अच्छे रोल को, सिग्निफिकेंट रोल को। सिग्निफिकेंट एक एडजेक्टिव है, रोल को मॉडिफाई कर रहा है। इन प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट है स्प्रेडिंग नाम का जीरेंट, एक नाउन की तरह बिहेव करता है लेकिन भूलता नहीं है मैं एक वर्ब हूं। वर्ब की तरह बिहेव नहीं करेगा लेकिन वर्ब के जैसे ऑब्जेक्ट जरूर लेता है। तो ऑब्जेक्ट ले लिया इसने कोरोना वायरस। इन टू का ऑब्जेक्ट है कॉर्नर, एवरी कॉर्नर को मॉडिफाई कर रहा है, ऑलमोस्ट एवरी को मॉडिफाई कर रहा है, तो एवरी एडजेक्टिव हो गया, ऑलमोस्ट हो गया एडवर्ब ऑफ डिग्री। और प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट है कंट्री नाम का नाउन। तो ऐसे ही ये पूरा सेंटेंस बनाए। अगर मेरे भाई थोड़ा सा भी इधर उधर कर दूं ना, सारा सेंटेंस बिगड़ जाएगा आपका। स्पेशल की जगह स्पेशलिटी लिख दो, नाउन में बदल दो। स्पेशलिटी ट्रेन नाम की कोई ट्रेन नहीं होती, कंपाउंड नाउन बनेगा नहीं, हाथों हाथ आपको यहाँ को स्पेशलिटी को स्पेशल में बदलना पड़ेगा। क्लियर। और भी देख लो आप, डिजास्टर्स की जगह डिजास्टर लिख दो, ये एडजेक्टिव है, इस नाउन को मॉडिफाई कर रहा है। डिजास्टर एक नाउन होता है, मेरा डिजास्टर है ना। अगर नाउन इसके आगे आएगा तो कंपाउंड नाउन बनेगा नहीं। डिजास्टर लैक नाम का कोई चीज बाजार में नहीं होती है ना। तो आपको देखते ही पता लगेगा सर यहाँ डिजास्टर नहीं आएगा, इसको डिजास्टर्स बनाओ ताकि लैक को मॉडिफाई कर पाए और ताकि सेंटेंस को बिना एरर के आगे चलने दे। समझ रहे हो ना, कुछ भी बदलूंगा, हल्का सा भी बदलूंगा ना, आपको पता लग जाएगा वहीं पे। अ, इस सेंटेंस में एक छोटी सी एरर है, वो मैं आपको बता देता हूँ। एरर अगर आप ढूंढ सको तो कमेंट सेक्शन में डालना और जरूर से लाइक दिया करो जो लोग कमेंट सेक्शन में सही पकड़ा करें एरर को, है ना। अब वो एरर मैं आपको बता देता हूँ। वैसे तो ये अंग्रेजी अखबार है, न्यूयॉर्क का अखबार है, अमेरिकन अखबार है, फिर भी उन्होंने एरर कर दी है ना, अपने उस एरर को पकड़ते हैं। She is taller than any student in her class. वो लंबी है किसी भी स्टूडेंट से अपनी क्लास के अंदर। मान लो क्लास में दस स्टूडेंट है, ठीक है ना, और वो है ग्यारहवीं और वो है सबसे लंबी, है ना। दस स्टूडेंट तो छोटे मोटे और ये लंबी सी, तो ये दस स्टूडेंट से लंबी है, अपने ये कहना चाह रहे हैं ना, दस स्टूडेंट से लंबी है। लेकिन अपने क्या बोल दिया, किसी भी स्टूडेंट से उसकी क्लास में। अगर मैंने एनी लिखा ना तो मैं दस की बात नहीं कर रहा हूं, मैं बात कर रहा हूं ग्यारह की। अब वो लंबी है अपने आप से भी, समझो मेरी बात को। एनी स्टूडेंट इन क्लास में क्लास के हर स्टूडेंट की बात होगी। अगर हर स्टूडेंट की बात हो गई, अगर हर स्टूडेंट की बात हो गई तो इस केस में मुझे क्या करना पड़ेगा, इस केस के अंदर मुझे एनी के बाद में अदर लगाना पड़ेगा। इससे क्या होगा, ग्यारह में से इसको निकाल के माइनस करके जो एक बचा ना, जो दस बचा, उसमें से उन दस से लंबी है। एनी अदर का मतलब यही है कि इसको तो तुम छोड़ दो, इसके अलावा बाकी सभी स्टूडेंट से जो है लंबी है। तो हमेशा कंपैरेटिव डिग्री के बाद में देन आए तो आपको एनी के साथ में अदर को यूज करना है।
ठीक है ना, एनी के साथ में अदर को यूज करना है। अब दूसरा देखो, she is taller than any boy in her class. वो लंबी है किसी भी लड़के से अपनी क्लास में। आपने सर ने बताया अभी टॉलर के बाद में कंपेरेटिव डिग्री के बाद में देन आए तो एनी के बाद में अदर लगा देना है। सही भी तो है, रूल तो यही है, ध्यान देना। अब यहाँ पे किसी स्टूडेंट की बात नहीं हो रही, एनी बॉय की बात हो रही है। अगर वो शी है तो क्या वो बॉय है क्या? नहीं भाई, बॉय तो नहीं है। अगर एनी बॉय मैंने लिख दिया, क्लास के सब लड़कों को अलग कर दिया, क्या उसमें वो शामिल है? नहीं। स्टूडेंट में वो शामिल थी लेकिन बॉयज में वो शामिल नहीं है। यहाँ पे सब स्टूडेंट्स की बात नहीं हो रही, लड़कियों की बात तो हम कर ही नहीं रहे। अगर वो क्लास के सभी लड़कों से लंबी है ना, तो यहाँ पे अदर लगाने की जरूरत नहीं है। अब यहाँ पे अदर नहीं आएगा, यहाँ पे अदर नहीं आएगा, सेंटेंस में नो एरर। समझ गए ना, क्योंकि लड़कों की बात हो रही है, किसी भी लड़के से वो लंबी है, वो लड़का खुद है नहीं, तो अदर लगाने की जरूरत नहीं है। यहाँ पे वो स्टूडेंट खुद थी, अगर वो उसको खुद को स्टूडेंट बनना था तो यहाँ पे अदर लगाने की जरूरत थी। अब तीसरा देखो, she is the tallest kid in her class. ये जो रूल आपको मैंने पढ़ाया ना, ये सुपरलेटिव डिग्री पे अप्लाई नहीं होता, सुपरलेटिव डिग्री पे अप्लाई नहीं करना। ये सेंटेंस बिल्कुल ठीक है, नो एरर है। She is the tallest kid in her class. Paper में ऐसा मत करना, she is the tallest kid than, than any other kid in her class, ऐसा मत करे आना, है ना। सुपरलेटिव डिग्री में आप सीधे सीधे अदर फदर लगाए बिना पूरा सेंटेंस लिख सकते हो, नो एरर है। तो यही छोटी सी एरर थी। इस भाई साहब ने, न्यूयॉर्क टाइम्स वाले ने क्या किया हुआ है, देन, देन एनी कंट्री। अरे इंडिया भी तो कंट्री है, इंडिया का इंडिया से कंपैरिजन कर दिया क्या, गलत बात होगी ना। तो यहाँ पे एनी अदर आना चाहिए था। आई होप अच्छी लगी होगी वीडियो, जरूर से एक लाइक देना। ये आपका क्विज है आज का, ये आपका आज का क्विज है, है ना। सब लोग इस क्विज को ट्राई करेंगे, ब्रेक करेंगे। आंसर मैं आपको दिखा रहा हूँ यहीं पे ही, ऐसा ना हो आंसर देख के आगे बढ़ जाओ। आधा घंटा टाइम, टाइम अगर आधा घंटा बिठा के करके आपने कुछ सीखा है बैठ करके, तो उसको यूटिलाइज करना है। इसको आप सोल्व करेंगे और इस पार्सिंग से मैच करेंगे, ठीक है, इस पार्सिंग से मैच करेंगे। ये बता देता हूं मैं आपको यहीं पे, फ्यू इफ एनी, ये अपने आप में एक नाउन फ्रेज है, ये एडजेक्टिव की तरह भी काम करता है और नाउन की तरह भी काम करता है। तो यहाँ पे नाउन का काम कर रहा है ना, फ्यू इफ एनी। तो सब लोग इसको पार्स करें और मुझे बताना है कितने percent, seventy percent, fifty percent, sixty percent, ten percent, two percent, five percent, कितना आपने इसको सही पार्स किया था। मुलाकात लूंगा, कल वीडियो आएगी इन्फिनिटिव पे, इन्फिनिटिव पे बना रहा हूं अभी बैठ के, कल तक पब्लिश कर दूंगा, रात में शाम में आपको मिल जाएगी। चलिए तब तक के लिए साइनिंग आउट।